नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। मध्य प्रदेश में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष पद के लिए कांग्रेस के नेताओं में ही खटपिट सामने आते रहे हैं। वहीं अब जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि प्रदेश अध्यक्ष पद के लिए अब कहा जा रहा है कि जिस तरह से ज्योतिरादित्य सिंधिया इस रेस में शामिल थे, तो वहीं कहा जा रहा है कि अब मुख्यमंत्री कमलनाथ के करीबी को यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। हालांकि दरअसल बात यह है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया को rajyasabha भेजे जाने की तैयारी की जा रही है। वहीं जिस तरह से कांग्रेस की जो लेकिन हाई कमान ने एक पद एक फॉर्मूले होने की बात कही थी और इसी के अनुसार अगर rajyasabha चले जाते हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया तो उन्हें पीसीसी चीफ का जो पद है वो नहीं मिलेगा। और ऐसे में यानी कि अभी तक rajyasabha जाने की जाने के लिए विचार विमर्श हो रहा है। वहीं बता दें कि खबर ये भी आ रही है कि सिंधिया भी rajyasabha के लिए अड़े हैं। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि जिस तरह से संकेत मिल रहे हैं, ऐसे में कहा जा रहा है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया rajyasabha जाएंगे और अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया rajyasabha जाते हैं तो वो पीसीसी चीफ के रेस से बाहर हो जाएंगे। यानी कि अगर उन्हें एक पद मिल जाता है उसके बाद पीसीसी चीफ का पद जो है मुख्यमंत्री कमलनाथ के करीबी को मिल जाएगा। यानी कि यहाँ पर कांग्रेस जो है नेताओं के बीच समन्वय बनाने के लिए एक कदम उठा सकती है। जिस तरह से मुख्यमंत्री कमलनाथ और ज्योतिरादित्य सिंधिया के बीच खटपिट सामने आते रह सामने आए हैं समय समय पर, ऐसे में कांग्रेस हाई कमान ने इस तरह के कदम उठाने के, के लिए विचार विमर्श किया है। बता दें आपको कि यहाँ पर ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं अध्यक्ष पद की रेस में हैं और ऐसे में जबकि अभी तक हाईकमान ने इस पर कोई भी बड़ा फैसला नहीं है लिया है, जबकि ज्योतिरादित्य सिंधिया के जो समर्थक है वो ये चाहते हैं कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष पद के लिए ज्योतिरादित्य सिंधिया को चुना जाना चाहिए। लेकिन अगर बात करें मुख्यमंत्री कमलनाथ की तो उन उनका मानना है कि उनके करीबी को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए। अब ऐसे में जबकि प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर खींचतान कांग्रेस के नेताओं में चलता रहा है, अब ऐसे में अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया को rajyasabha भेजा जाता है तो जो प्रदेश अध्यक्ष को लेकर जो है रास्ता वो साफ हो जाएगा। और ऐसे में कहा जा रहा है कि कमलनाथ के करीबी को यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष बनाया जा सकता है। बता दें आपको कि सिंधिया के अलावा पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह भी पीसीसी चीफ के लिए प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। पूर्व नेता प्रतिपक्ष अजय सिंह और पूर्व अध्यक्ष अरुण यादव के नाम पर भी चर्चा हो रही है।
दिग्विजय सिंह को rajyasabha भेजकर नाथ पार्टी संगठन को अपने नियंत्रण में रखना चाहते हैं, वो इसके लिए प्रयास कर रहे हैं। सिंधिया और सिंह दोनों ही rajyasabha में जाने के लिए नाथ पर निर्भर हैं, क्योंकि ये मुख्यमंत्री हैं जिन्हें मामले पर फैसला लेना है। खैर, क्या लगता है आपको? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।